नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे छिलके वाली kali urad dal. ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन, फाइबर्स, मिनरल्स पाए जाते हैं, इसलिए आप इसे बना करके ज़रूर खाएं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 1 कप उड़द की दाल ले ली है, ये छिलके वाली urad dal है और इसे हम 2-3 बार, अ, पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसके बाद इसे 7 से 8 घंटे के लिए हम सोक करेंगे, या आप ओवरनाइट भी इसे सोक कर सकते हैं। उड़द की दाल अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम सबसे पहले इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और उसमें इसे ऐड कर देंगे। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। ज़रूरत के अनुसार हमें पानी ऐड करना है। देखिए हमने लगभग 2 गिलास पानी ऐड किया और ऐड करेंगे इसमें नमक और इसे हम 4 से 5 प्रेशर आने तक बॉईल कर लेंगे। तो जब तक हमारी दाल बॉईल हो रही है तो हम इसके लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। मसालों में हमने लिया 1 छोटा चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, 4 सूखी लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच साबुत धनिया और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे 5 से 6 लहसुन की कलियां। आप ये लहसुन, अ, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमने इसमें ऐड कर दिया 1 इंच अदरक का टुकड़ा और इन सभी का हम एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देख सकते हैं हमारे मसाले रेडी हो चुके हैं। ये हमारा होममेड मसाला तैयार है। अब हम प्रेशर कुकर खोल करके देख लेते हैं। हमारी दाल बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। आप एक बार इसे चेक कर लें। ये देखिए दाल बहुत ही बढ़िया से गल चुकी है। तो अब हम तड़के की तैयारी करते हैं। इसके लिए हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया है। उसमें ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल और जब तेल गरम हो जाएगा तो उसमें ऐड कर देंगे 1/4 छोटा चम्मच जीरा, 2 सूखी लाल मिर्च, 2 से 3 tejpatta और थोड़ा सा हींग।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए प्याज और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया। तो अब हम इस स्टेज पे इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। एक चौथाई छोटा चम्मच नमक हमने ऐड किया है, क्योंकि हमने दाल बॉईल करते समय भी नमक ऐड किया था, इसलिए हम इसमें ज़्यादा नमक ऐड नहीं करेंगे। और प्याज हमारी अच्छे से भुन चुकी है तो इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ऐड कर देंगे इसमें जो हमने मसाले तैयार किए थे वो दो बड़े चम्मच मसाले हमें इसमें ऐड कर देने हैं और हम मसाले को बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। मसाले को बहुत ही अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। आप छिलके वाली उड़द की दाल एक बार इस तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएँ कि हमारी recipe आपको कैसी लगी। ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम ऐड कर देंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर की प्यूरी और इसे भी अच्छे से हम भून लेंगे। इसके गाढ़ा होने तक हमें इसे पकाना है। देखिए टमाटर की प्यूरी भी अच्छे से भुन चुकी है और हमारा मसाला रेडी हो गया है। तो अब हम इस स्टेज पे ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए दाल और इसे तीन से चार मिनट के लिए हम अच्छे से भून लेंगे। ये मसाले में दाल अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। हमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि दाल हमारी पहले से बॉईल है, अच्छे से पकी हुई है। तो सिर्फ इसकी ग्रेवी के लिए हमें पानी ऐड करना है। ये हमने लगभग आधा गिलास पानी ऐड किया है। और जब इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो इस स्टेज पे ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच Garam masala powder और एक बॉईल और आने देंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हरी धनिया पत्ती और इसे मिक्स कर लेंगे। हमारी छिलके वाली उड़द की दाल बन कर के रेडी है। आप इसे रोटी, पराठे या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही tasty और ये healthy recipe भी है, इसलिए आप एक बार इसे बना करके ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरी recipe आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी दाल बन करके रेडी हुई है। तो आप एक बार इसे बना करके ज़रूर ट्राई करें।